नमस्कार दोस्तों, आइए देवक म्यूजिक चैनल में आप लोगों का स्वागत है।
तुम्हारे साथ जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है वो भी अच्छा है और जो होगा वो भी अच्छा होगा। गीता के अनुसार जिंदगी में हम कितने सही हैं और कितने गलत हैं यह केवल दो लोग ही जानते हैं, एक परमात्मा और दूसरी हमारी अंतरात्मा। जीवन का आनंद ना तो भूतकाल में है और ना ही भविष्य काल में, बल्कि जीवन तो बस वर्तमान में ही जीने की। जीवन की कड़ी और सच्ची बातें। घमंड किस बात का करता है इंसान? ऊपर से लेमिनेशन हटा दो तो अंदर से सब हड्डियां के ढांचे दिखते हैं। जीवन में सुखी होने के लिए दो शक्तियों का होना जरूरी है। पहली सहन शक्ति, दूसरी समझ शक्ति। हक की बात बोलने वालों के लिए कलेजा चाहिए, क्योंकि तलवे चाटने के लिए तो एक जीभ ही काफी है। हवा में सुनी बातों पर यकीन मत करना, क्योंकि कान के कच्चे लोग अक्सर अच्छे रिश्ते खो देते हैं। दुष्ट और बदमाश इंसान की मीठी बातों पर कभी भरोसा मत करना, क्योंकि वो अपना मूल स्वभाव कभी नहीं छोड़ता, जैसे शेर कभी हिंसा करना नहीं छोड़ता। चार लोगों से विवाद कभी मत करना। नंबर एक मूर्ख से, नंबर दो पागल से, नंबर तीन गुरु से, नंबर चार माता पिता से। चार से शर्म कभी मत करना। नंबर एक फटे पुराने कपड़े से, नंबर दो गरीब दोस्त से, नंबर तीन बूढ़े माँ बाप से, नंबर चार सादे रहन सहन से। आठ लोग किसी का दुख दर्द नहीं समझते हैं। नंबर एक राजा, नंबर दो वैश्या, नंबर तीन यमराज, नंबर चार आग, नंबर पाँच छोटा बच्चा, नंबर छः चोर, नंबर सात भिखारी और नंबर आठ कर्ज वसूलने वाला। एक अनपढ़ आदमी की जिंदगी एक कुत्ते के समान है, ना तो उनको इज्जत मिलती है ना उनको सम्मान मिलता है। स्त्री मोहब्बत करने वालों को शायद भूल जाए, लेकिन इज्जत देने वालों को कभी नहीं भूलती। तारीफ चेहरे की नहीं चरित्र की होनी चाहिए, क्योंकि अच्छा चेहरा तो बनाने में चंद मिनट लगते हैं, लेकिन अच्छा चरित्र बनाने में पूरा जीवन लग जाता है।
तीन चीजें पर्दे के अंदर रहनी चाहिए। नंबर एक स्त्री, नंबर दो धन, नंबर तीन भोजन। तीन चीज कभी इंतजार नहीं करती। नंबर एक मौत, नंबर दो समय, नंबर तीन ग्राहक। तीन चीज को कभी नहीं भूलना चाहिए। नंबर एक फर्ज, नंबर दो कर्ज, नंबर तीन मर्ज। तीन चीज पर अभिमान मत करो। नंबर एक सुंदरता, नंबर दो दौलत, नंबर तीन ताकत। पति अगर प्यार और इज्जत करने वाला हो तो दुनिया की लाखों करोड़ों की दौलत भी उसके सामने कुछ भी नहीं है। जेब भरी हो तो आपको कई गलत रास्ते पर ले जाती है, लेकिन वही जेब खाली हो तो जिंदगी के कई मतलब भी समझा देती है। किसी ने सच ही कहा है कि खिचड़ी अगर कोई बर्तन में पके तो बीमारी को ठीक कर देती है, और अगर दिमाग में पके तो इंसान को बीमार कर देती है। श्री कृष्ण कहते हैं कि आज जिससे ज्यादा प्रेम करते हैं, एक दिन वो ही आपको रुला के चला जाएगा। किसी ने सच ही कहा है कि जिस व्यक्ति के पास संतुष्टि नहीं, उसे कितना भी मिल जाए वो हमेशा दुखी ही रहता है। आंख संसार की हर चीज देख सकता है, लेकिन खुद की अंदर कुछ चला जाए तो वो नहीं देख पाती है। इसी तरह इंसान को दूसरे की बुराई तो दिखती है, लेकिन खुद के अंदर की बुराई कभी नहीं दिख सकती। खिलौना की कीमत टूट जाने के बाद और जिंदगी की कीमत किसी को खो जाने के बाद ही पता चलती है। जब इंसान अपनी गलती पर वकील बनता है और दूसरों की गलती पर जज बन जाता है, तब फैसले सही नहीं फैसले हो जाते हैं। बात कड़वी है मगर सत्य है। प्रतिदिन खुद की एक परसेंट बेहतर बनाने के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक स्त्री अपना घर बसाना चाहे तो कुटिया में भी रह लेती है, अगर वह बसाना नहीं चाहती तो महल को भी वो ठुकरा दे सकती है। किसी ने सच ही कहा है कि स्त्री की उम्र और पुरुष की कमाई कभी नहीं पूछनी चाहिए, क्योंकि स्त्री अपने लिए नहीं जीती है और पुरुष खुद के लिए नहीं कमाता है। स्त्री भी महादेव के जैसी है, कतरा कतरा वो जहर पीती है।
अगर मर्यादा में रहने से नारी की समान है तो नारी की सम्मान और आदर करना ही पुरुष की मर्यादा है। जो इंसान अपने मित्र और रिश्तेदारों को छोड़कर पराये लोगों को अहमियत देते हैं, वह खुद ही एक दिन नष्ट हो जाते हैं। जिस प्रकार एक राजा का राज्य एक पल में अधर्म से नष्ट हो जाता है। नदी के किनारे लगे पेड़, पराये घर में रहने वाले लोग, मंत्री के बिना एक राजा, ये सभी बहुत जल्द ही नष्ट हो जाते हैं। प्रभु का दर्शन और दोस्त का मार्गदर्शन दोनों ही जीवन को प्रकाशित कर देते हैं। भूमि और भाग्य का एक ही स्वभाव होता है, जो बोया है वही निकलेगा, बात सच्ची है। रोटी का कोई धर्म नहीं होता, जल की कोई जात नहीं होती। जहां इंसानियत जिंदा है वहां मजहब की कोई बात नहीं होती। कुछ लोग वीडियो को इग्नोर कर देते हैं और अपने जीवन से जुड़ी अच्छी जानकारियां छोड़ देते हैं। आपसे मेरी प्रार्थना है, मुझे मोटिवेट करने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें सर। धन्यवाद।